Hello everyone, welcome to this channel. तो यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं एचसीवी के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। चैप्टर है हमारे पास 42, photoelectric effect and wave particle duality. तो ये हमारे पास चैप्टर है, इसके इंपॉर्टेंट सवाल डिस्कस करेंगे और वीडियो जो है लाइक करके जाइएगा, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो एग्जाम्पल नंबर 6, यहाँ पे सबसे पहला हमारे पास सवाल है कि एक पॉइंट सोर्स है लाइट का which is placed at the center of the curvature of a hemispherical surface. The radius of curvature is small r and the inner surface is completely reflecting. Find the force on the hemisphere due to the light falling on the source emits a power W. तो यदि सोर्स का पावर W के बराबर है तो कितना फोर्स लग रहा होगा उस स्फीयर के ऊपर, यह हमें कैलकुलेट करना है। तो यहां पे मैं एक हेमिस्फीयर बना देता हूं और इस हेमिस्फीयर के सेंटर पर जो है रखा हुआ है सोर्स, और इस सोर्स से जो है पॉइंट सोर्स से निकल रही है इस तरीके से फोटॉन्स निकल रहे हैं, इस तरीके से फोटॉन्स जो हैं यहां से बाहर निकल रहे हैं और इनका जो पावर है वो पावर किसके बराबर है, W के बराबर है। Power is equal to W। ये जो सरफेस है ये परफेक्टली रिफ्लेक्टिंग टाइप का सरफेस है, परफेक्टली रिफ्लेक्टिंग टाइप का सरफेस है, परफेक्टली रिफ्लेक्टिंग टाइप का सरफेस है। तो हम एक बात जानते हैं जरूर से कि यदि मान लीजिए आपके पास एक सरफेस है और इस सरफेस पर एक लाइट का बीम आ रहा है, लाइट का बीम आ रहा है और उसकी इंटेंसिटी जो है आई के बराबर है, तो इसके ऊपर जो लगने वाला प्रेशर है, रेडिएशन प्रेशर जिसे कहा जाता है, उसकी वैल्यू आती है टू आई बाई सी के बराबर। टू आई बाई सी के बराबर हमें वैल्यू मिलती है रेडिएशन प्रेशर की, परफेक्टली रिफ्लेक्टिंग होने से। परफेक्टली परफेक्टली रिफ्लेक्टिंग टाइप का यदि सरफेस होगा तो टू आई बाई सी के बराबर प्रेशर इसके ऊपर लग रहा होगा। कंप्लीटली एब्जॉर्बिंग टाइप का सरफेस होगा तो आई बाई सी के बराबर प्रेशर लग रहा होगा। तो किसी भी पार्ट के ऊपर फोर्स निकालने के लिए हम कोई भी एरिया यहां पे चूज कर सकते हैं, जिस एरिया पे फोर्स निकालना है उस एरिया को यहां पे मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें फोर्स की वैल्यू भी मिल जाती है। अब देखिए यहां पे बेटा, यहां पे आप ध्यान से देखिए कि यहां से जो रेडिएशन है वो इस छोटे से पार्ट पे भी पड़ रहा होगा। मैं मान लेता हूं कि एक एंगल थीटा पर एक छोटा सा एरिया है, छोटा सा एरिया मैं मान लेता हूं डीएस के बराबर है। अब इसके ऊपर फोर्स लग रहा होगा इस डायरेक्शन में और उस फोर्स की वैल्यू को हम लिख सकते हैं कितना होगा force, dF is equal to radiation pressure कितना है 2 इंटू I by C, two I by C. ये तो हुआ सब आपका प्रेशर, और प्रेशर इंटू एरिया कर देंगे तो आपको मिल जाएगा ये डीएस। ये मिल गया आपके पास फोर्स। अब यहां पे इंटेंसिटी क्या है, हमें तो पावर दिया है, तो मैं कह सकता हूं कि ये जो सोर्स है ये चारों तरफ अपनी एनर्जी को एमिट कर रहा है, तो यहां पे इंटेंसिटी को लिखा जा सकता है power upon area, power upon area, area आप लिखेंगे फोर पाई आर स्क्वायर के बराबर, फोर पाई आर स्क्वायर के बराबर इतना इंटेंसिटी यहां पर हमें मिल रहा होगा। तो हमें आई की वैल्यू भी पता चल चुकी है, डीएफ की वैल्यू पता चल चुकी है। ये एंगल यदि थीटा मान लेता हूं तो ये वाला एंगल भी थीटा के बराबर हो जाएगा, तो डीएफ का एक कंपोनेंट आएगा डीएफ कॉस थीटा और एक डीएफ का कंपोनेंट आएगा डीएफ साइन थीटा। सिमिलरली मैं थीटा एंगल पर इधर एक एलिमेंट लेता हूं, थीटा एंगल पर इधर एक एलिमेंट लेता हूं, तो एक कंपोनेंट आपको मिलेगा फोर्स का डीएफ साइन थीटा और एक कंपोनेंट मिलेगा नीचे की तरफ डीएफ कॉस थीटा। ये बात समझ में आ रही है? DF cos theta, DF sine theta, दो कंपोनेंट हमें फोर्स के मिलने वाले हैं। अब बेटा देखिए, थीटा एंगल इधर और थीटा एंगल इधर, दो जो हमारे पास आइडेंटिकल तरीके के एलिमेंट्स हैं उनके ये वाले जो कंपोनेंट हैं आपस में कैंसिल आउट हो जा रहे हैं, बट ये वाले कंपोनेंट जुड़ जा रहे हैं। तो इसका मतलब ये एक जनरल पेयर के लिए हो रहा है। तो जितने भी पेयर्स यहां पर बनेंगे उन सबके ये वाले जो कंपोनेंट हैं आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे और वर्टिकली डाउनवर्ड वाले जो कंपोनेंट है फोर्स के वो जुड़ते चले जाएंगे। तो आप ये देख लीजिए, मान लीजिए अल्फा एंगल पर थीटा वन पर ले लीजिए, थीटा वन एंगल पर कोई एलिमेंट है यहां पर और एक theta one element, theta one angle पे एलिमेंट है आपके पास यहां पर। तो इन एलिमेंट्स के जो ये वाले कंपोनेंट्स हैं वो आपस में कैंसिल आउट हो जाते हैं और जो वर्टिकल कंपोनेंट्स हैं वो आपस में जुड़ जाते हैं। वर्टिकल कंपोनेंट्स जो हैं वो आपस में जुड़ जाएंगे और हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट जो हैं वो आपस में कैंसिल आउट हो जाते हैं। तो मैं यहां पे टोटल फोर्स को लिख सकता हूं कि डी एफ नेट जो है, किसी भी एक एलिमेंट पर जो नेट फोर्स है वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में आ रहा है किसके बराबर, डी एफ कॉस थीटा के बराबर, डी एफ कॉस थीटा के बराबर। और डी एफ कॉस थीटा को लिखा जा सकता है two times W upon four pi R square into C into D S into D S into cos theta. ये आ गया आपके पास नेट फोर्स किसी भी एक एलिमेंट पर डाउनवर्ड डायरेक्शन में। इंटीग्रेट करेंगे दोनों तरफ, इंटीग्रेट करेंगे दोनों तरफ, तो आपको मिलेगा ये वाला एक्सप्रेशन। अब इसको और थोड़ा सा आगे थोड़े सिंप्लीफाई कीजिए, टू डब्ल्यू, टू से टू चला जाएगा, टू से टू चला जाएगा, आपको मिलता है यहाँ पे W upon, sorry W upon pi R square into C, pi R square into C, pi R square into C, और आपको टू भी है नीचे, two pi R square into C, और अंदर है इंटीग्रेशन में ds cos theta, integral of ds cos of theta. ठीक है, अब ध्यान से देखिए यहाँ पे ds cos theta का इंटीग्रल मैं क्या लिखूंगा, ये एक एलिमेंट है एंगल थीटा पर जो इसका एरिया बहुत ज्यादा छोटा है, इसका एरिया बहुत ज्यादा छोटा है। इसका डीएस वेक्टर हो रहा होगा इस तरफ, इसका डीएस वेक्टर होगा इस तरफ। ये एंगल थीटा है तो ये वाला एंगल भी थीटा के बराबर होगा, तो डीएस कॉस थीटा का मतलब हो गया ये वाला कंपोनेंट डीएस कॉस थीटा। अब इसका फिजिकली मतलब क्या है कि ये जो आपके पास छोटा सा एरिया है, इस छोटे से एरिया का ये वाला कंपोनेंट, ये वाला कंपोनेंट की हम बात कर रहे हैं, this component is DS cos theta. तो हम जितने भी एलिमेंट्स आ रहे हैं उनके हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट्स को जोड़ रहे हैं। ये आपके पास जो एरिया है, इस एरिया का मैं हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट को जोड़ रहा हूं। तो इन सारे हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट्स को आप जोड़ेंगे तो आपको जो टोटल एरिया मिलने वाला है वो ये वाला एरिया मिलने वाला है। या आप इसको ऐसे भी बोल सकते हैं कि इसके हेमिस्फीयर के सरफेस एरिया का प्रोजेक्शन जो है, सरफेस एरिया ऑफ हेमिस्फीयर का प्रोजेक्शन, हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्शन ही integral of DS cos theta है। और ये आपको मिल जाता है, ये वाला जो प्रोजेक्शन है which is pi r square, तो आपको आंसर मिलेगा W upon two pi r square into C into pi r square. तो पाई आर स्क्वायर से pi r square cancel out हो जाता है, आपको आंसर मिलता है W अपॉन टू सी के बराबर। तो ये फोर्स जो है इसके ऊपर लग रहा होगा, W अपॉन टू सी के बराबर फोर्स लग रहा होगा। तो ये था सवाल, ठीक है, अच्छा सवाल था, ये कॉन्सेप्ट काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, आपको आना ही चाहिए। यदि आप प्रिपरेशन कर रहे हैं सीरियस तो आपको ये कॉन्सेप्ट जो है आना चाहिए। ये कॉन्सेप्ट सिर्फ यहां नहीं, ये कॉन्सेप्ट रेडिएशन में भी आता है, और ये कॉन्सेप्ट जो है आता है साहब हमारे इलेक्ट्रोस्टैटिक्स वाले चैप्टर में भी, और जो आपका Electric Potential वाला जो पोर्शन है उसमें भी ये इस्तेमाल होता है। तो आप याद रखिएगा ये कॉन्सेप्ट कैसे करते हैं सवालों को। तो बच्चों एक छोटा सा अनाउंसमेंट है यहाँ पर। तो सबसे पहले तो जो एस अनअकैडमी चैंपियंस लीग है वो जेई के लिए स्टार्ट हो रही है फिर से, और यहाँ पे आपको चांस मिलेगा टू मीट सचिन तेंदुलकर। सचिन तेंदुलकर से मिलने का मौका आपको मिलने वाला है। अब करना क्या होगा मौका पाने के लिए आपको कि एक टेस्ट होगा, एप्टीट्यूड बेस्ड टेस्ट होगा, दिसंबर 18, दिसंबर 19, 26, 1 पीएम ऑनवर्ड्स। और इस ये जो टेस्ट है ये फ्री है, आपको बस वेबसाइट पर जाके एनरोल करना है और ये टेस्ट देना है। दूसरा हमारे पास ये है कि अनअकैडमी चैंपियंस लीग, जो ये पहला स्लाइड था जिसमें सचिन तेंदुलकर से मिलने का मौका था, उसमें प्राइजेस भी हैं, उसमें प्राइजेस भी हैं जो 1 से लेके 10 तक जो रैंक होने वाली हैं उनको 20,000 का प्राइज जो है मिलने वाला है, और 100% तक स्कॉलरशिप भी आपको मिलेगी। और 11 से 30 के लिए 10,000 का कैश प्राइज, और 31 से 50 के लिए 6,000 का कैश प्राइज आपको मिलने वाला है, और साथ में स्कॉलरशिप भी यहाँ पर होने वाली है।
और यहाँ पर आप देख चुके हैं कि जो रैंक फर्स्ट है उसके लिए 1 लाख का प्राइज है और यहाँ पे ये ग्रुप स्टेज के लिए था, है ना, ये ग्रुप स्टेज के लिए था, ये फाइनल्स के लिए है। ये सारे जो हैं प्राइजेस आपको यहाँ पे मिल सकते हैं। तो एप्टीट्यूड टेस्ट के लिए आपको करना है, डेट्स कौन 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 सी हैं, 18, 19, 26 और 1 बजे जो है दोपहर में आपको ये टेस्ट मिलने वाला है। उसके बाद बात करते हैं यहाँ पे कि iit jee के लिए मेगा कॉम्बैट होने वाला है नाइनटीन्थ ऑफ दिसंबर। 19 दिसंबर को, ज्यादा दूर नहीं है, 11 ए एम, 11 ए एम को ये होने वाला है, क्लास इलेवेंथ, ट्वेल्थ और 13 के लिए। 60 मिनट का पेपर होगा और उसमें सिर्फ और सिर्फ 21 क्वेश्चंस आपको मिलने वाले हैं, ठीक है। तो लगभग जो है 3 मिनट से थोड़ा सा कम जो है टाइम आपको मिलेगा, जो सफिशिएंट है सवालों को करने के लिए। और 500 जो लकी पार्टिसिपेंट्स होंगे उनको जो है प्राइज मिल सकते हैं मैकबुक एयर, आईपैड, सैमसंग का एक फोन और जेबीएल के हेडफोन्स और अमेजॉन के वाउचर्स। उसके बाद हमारा अगला अनाउंसमेंट है कि क्लास इलेवेंथ का जो है बूट कैंप जो है लग रहा है और जो बच्चे iit jee 2023 को जो है टारगेट कर रहे हैं उनके लिए होने वाला है। और ट्वेल्थ मूविंग स्टूडेंट्स हैं और उनमें होगा क्या कि क्लास इलेवेंथ का जो है वो रिवीजन आपको करवाया जाएगा और एग्जाम कैसे अटेम्प्ट करना है वो स्ट्रेटेजी आपको यहाँ पे समझाई जाने वाली है और मोटिवेशनल सेशन जो है वो यहाँ पर होंगे। उसके बाद हमारा अगला अनाउंसमेंट है कि ये जो डे वन पे जो क्लासेस आपको होने वाली हैं वो यहाँ पे शेड्यूल आपको दिखाया हुआ है कि 9 से 11, 9 से 10, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप इसका। देखिए ये जो है सारी क्लासेस और आपकी जो टॉप टीचर्स हैं वो यहाँ पे जो है मेंशन है। उसके बाद कुछ बैचेस की अनाउंसमेंट है, तो यहाँ पे देख सकते हैं कि फिफ्टींथ दिसंबर को बैच स्टार्ट हो रहा है। स्ट्राइकर बैच है जो jee main 2020 के एस्पिरेंट्स हैं उनके लिए। jee main और एडवांस दोनों के लिए यहाँ पे रैपिड रिवीजन 2.0 जो है बैच स्टार्ट हो रहा है। और यहाँ पे हमारे पास स्टार्ट हो रहा है excellence batch for class eleventh for JEE main and advance 2023। जो बच्चे एग्जाम देंगे, अपना अटेम्प्ट देंगे 2023 में, उनके लिए ये बैच जो है स्टार्ट हो रहा है। यहाँ पे जो है सारे जो टॉप टीचर्स हैं वो आपको पढ़ाने वाले हैं और बैच स्टार्ट होगा फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर को। तो आप जो है अपने मोबाइल में रिमाइंडर भर लीजिए, 15 दिसंबर को बैच स्टार्ट हो रहा है। यदि आप और आपका या कोई जानने वाला जो है वो 2023 में जेई फोड़ना चाहते हैं तो आप ये बैच ज्वाइन जरूर कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि क्या-क्या यहाँ पे होने वाला है बैच के साथ, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं, क्वेश्चन नंबर 13। क्वेश्चन नंबर 13 कहता है two neutral particles are kept 1 metre apart. दो पार्टिकल्स हैं, दो न्यूट्रल हैं वो, और उनके बीच का सेपरेशन है 1 मीटर के बराबर। Suppose by some mechanism Some charge is transferred from one particle to the other and electric potential energy lost is completely converted into a photon. क्या हो रहा है यहाँ पे कि इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल एनर्जी जो है उनकी वो कंप्लीटली लॉस्ट हो जाती है टू जनरेट अ फोटोन। तो calculate the longest and the next smaller wavelength of the photon possible is equal to. तो हमें लॉन्गेस्ट वेवलेंथ निकालनी है। लॉन्गेस्ट वेवलेंथ का मतलब हो गया कि जो एनर्जी उसके करस्पॉन्डिंग है फोटोन के वो बहुत ज्यादा कम है। एनर्जी बहुत ज्यादा कम है, इसका मतलब हम कह रहे हैं कि पूरे सिस्टम की पोटेंशियल एनर्जी कम से कम कितनी हो सकती है। समझ रहे हैं रिलेशन? क्रोनोलॉजी जो है आप समझ लीजिए कि लैम्डा का रिलेशन है ई से और ई का रिलेशन है यू सिस्टम से, यू सिस्टम से रिलेशन है, तो क्रोनोलॉजी आप समझ चुके हैं। तो आप देखिए बेटा कि एनर्जी जो है सिस्टम की सबसे कम कब हो सकती है, जब उनके ऊपर जो होने वाले चार्जेस हैं वो कम से कम हो सकें। तो यू सिस्टम का रिलेशन है किससे? चार्ज से, ठीक है, किससे रिलेशन है? चार्ज से रिलेशन है। तो ये सब आपस में कनेक्टेड हैं। तो चार्ज हम मिनिमम से मिनिमम कितना कर सकते हैं एक पार्टिकल के ऊपर? मैं कह सकता हूं कि मिनिमम से मिनिमम तो एक इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर हो सकता है और एक इलेक्ट्रॉन के ट्रांसफर से ई के बराबर चार्ज उन दोनों के ऊपर हो सकता है। तो यही बात हुई, हमारे पास एक पार्टिकल ये है, दूसरा पार्टिकल ये है। ये वाला जो पार्टिकल है वो एक इलेक्ट्रॉन जो है रिलीज कर देता है, इलेक्ट्रॉन छोड़ देता है, इलेक्ट्रॉन छोड़ देता है, ठीक है। यहां से यहां, सॉरी, यहां से इलेक्ट्रॉन जो है यहां गया है तो यहां पे चार्ज आ जाता है प्लस ई के बराबर, यहां पे चार्ज आ जाता है माइनस ई के बराबर, और इनके बीच का जो पोटेंशियल एनर्जी है वो पोटेंशियल एनर्जी के बराबर एनर्जी होती है फोटोन की, वो लूज हो जाती है एनर्जी फोटोन को निकालने में। तो यहां पे हम लिख सकते हैं that K into E into E divided by R, divided by R which is 1 metre, वो किसके बराबर है? एच सी बाय लैम्डा के बराबर है। तो यहां से हमें मिल जाता है longest wavelength, longest wavelength, longest wavelength is equal to, is equals to आपको मिल जाता है H C into 1 metre divided by K into E square. H की वैल्यू है 6.6 into ten is raise to the power minus thirty four, C की वैल्यू है 3 into ten to the power eight divided by K की वैल्यू है 9 into ten to the power nine और ई स्क्वायर की वैल्यू है 1.6 into ten to the power minus nineteen का स्क्वायर। तो ये हमें आंसर में मिल जाता है, this is the longest wavelength. अब कह रहे हैं कि लॉन्गेस्ट से जस्ट छोटी वाली वेवलेंथ बताइए, तो भाई हमें सबसे कम चार्ज जो हमने लिया था वो लिया था एक इलेक्ट्रॉन के बराबर। तो आपकी बार क्या कीजिए, आप दो इलेक्ट्रॉन के बराबर चार्ज जो है बना लीजिए। तो हमें, हम कह सकते हैं कि इस पार्टिकल से दो इलेक्ट्रॉन यदि निकल जाएंगे तो इसके ऊपर चार्ज आएगा प्लस टू ई के बराबर, और दूसरे पार्टिकल पर चार्ज कितना आ जाएगा माइनस टू ई के बराबर। अब इनके बीच का जो पोटेंशियल एनर्जी है वो फोटोन को कन्वर्ट करने, फोटोन बनाने में चली जाएगी। तो यहाँ पे लिखेंगे K into four into E square divided by one is equals to H C by lambda. तो यहाँ से आप निकाल सकते हैं कि जो लैम्डा होने वाली है that is shorter, just shorter than the longest wavelength. तो लॉन्गेस्ट वेवलेंथ जो पॉसिबल है उससे जस्ट छोटी जो वेवलेंथ है वो हम निकाल रहे हैं लैम्डा डैश, और उसकी वैल्यू आ जाने वाली है किसके बराबर, H C divided by four K E square. तो जो पिछली बार में जो वैल्यू निकाली है उसका वन बाय फोर कर दीजिएगा, आपको नेक्स्ट छोटी वेवलेंथ जो है मिल जाती है। तो समझ गए यहाँ पे आंसर, आप चेक भी कर सकते हैं 860 और 215। तो इसमें 4 से डिवाइड करेंगे तो 215 आपको मिल जाता है, वही आपको यहाँ से मिल रहा है। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल नंबर 17 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 17 में कहा गया है कि find the maximum magnitude of the linear momentum, maximum magnitude of the linear momentum of a photoelectron emitted when wavelength of light 400 nanometer falls on a metal having work function 2.5 electron volt. वैसे काफी ज्यादा आसान सवाल है। देखिए जो लीनियर मोमेंटम, मोमेंटम होता है वो होता है हमारे पास h बाय लैम्डा के बराबर। तो ये सबसे ज्यादा हमें चाहिए, मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है, तो लैम्डा की जो है हमें मिनिमम वैल्यू चाहिए, लैम्डा की वैल्यू मिनिमम चाहिए। तो यहां से हमें मिल जाता है क्या कि maximum kinetic energy, maximum kinetic energy, अच्छा यहाँ पे क्या कर रहे हैं, फोटो इलेक्ट्रॉन की बात कर रहे हैं। अच्छा यहाँ पे छोटा सा मिस्टेक हमने कर दिया है, मिस्टेक सुनिए, ये जो h बाय लैम्डा फॉर्मूला है ये फोटॉन्स के लिए है, लेकिन हम बात कर रहे हैं मैक्सिमम लीनियर मोमेंटम इलेक्ट्रॉन का चाहिए। तो इलेक्ट्रॉन के लिए मैं डी ब्रॉगली वेवलेंथ का फॉर्मूला लिखूंगा, डी ब्रॉगली वेवलेंथ का फॉर्मूला लिखूंगा सिंपली m इंटू we के बराबर। तो ये लीनियर मोमेंटम mv के बराबर होगा। तो मैक्सिमम यदि आपको लीनियर मोमेंटम चाहिए तो आपको उसकी स्पीड जो है वो भी मैक्सिमम होनी चाहिए, और मैक्सिमम यदि स्पीड है तो काइनेटिक एनर्जी जो मैक्सिमम है वो भी होनी चाहिए। तो इसको लिख सकता हूं मैं आइंस्टाइन इक्वेशन से h c by lambda minus h c by lambda naught. तो यहां से काइनेटिक एनर्जी आपको मिल जाएगी, और काइनेटिक एनर्जी मिल जाएगी तो हमें लीनियर मोमेंटम भी मिल जाएगा। तो इसको लिख दीजिए आप p square divided by two m is equal to h c one upon lambda minus, अच्छा इसको ऐसे भी लिख सकते हैं h c by lambda minus phi naught, h c by lambda minus phi naught.
तो बस हमारा काम हो गया। So P square by two M आपको मिल जाता है H C which is one two four double zero divided by lambda in angstrom four thousand, ये इलेक्ट्रॉन वोल्ट में हो गया, minus of phi naught which is two point five electron volt. तो यहाँ से आपको मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी मिल जाती है और यहाँ से आप निकाल देंगे पी, पी स्क्वायर, पी की वैल्यू जो है आप निकाल सकते हैं टू एम इंटू यहाँ पे जो ब्रैकेट में है का स्क्वायर रूट। तो यहाँ से आपको मैक्सिमम लीनियर मोमेंटम भी मिल जाता है। समझ गए बात? ठीक है। सवाल है कुछ ऐसा कि एक इलेक्ट्रिक फील्ड है associated with a light wave is given by this E naught sine of 1.57 को पाई बाई टू लिख सकता हूं, pi by two into ten to the power seven metre inverse x minus C T, कुछ ऐसा इक्वेशन दिया हुआ है। Find the stopping potential when this light is used in an experiment on an photoelectric effect with the emitter having work function 1.9 electron volt. तो हमें स्टॉपिंग पोटेंशियल की वैल्यू कैलकुलेट करनी है, स्टॉपिंग पोटेंशियल कितना होगा। तो आप सबसे पहले तो यहां फ्रीक्वेंसी निकालिए कि फ्रीक्वेंसी कितनी है। यहां से मैं लिख सकता हूं इस इक्वेशन को E is equal to E naught और यहां पे आ जाएगा आपके पास pi by two into ten to the power seven x minus of pi by two into ten to the power seven into C into T. तो ये कुछ ऐसी इक्वेशन लिखी हुई है, ई नॉट, यहां पे साइन भी है, sine of omega k into x minus omega t, k x minus omega t, ऐसी इक्वेशन लिखी हुई है। इसका मतलब ये जो टाइम के साथ लिखा हुआ है ये ओमेगा के बराबर है और ओमेगा की वैल्यू पता चल चुकी है तो हमें फ्रीक्वेंसी की वैल्यू भी पता चल जाएगी। तो फ्रीक्वेंसी आपको मिल जाता है ओमेगा अपॉन टू पाई के बराबर। सो ओमेगा की वैल्यू है कितनी, pi by two into ten is raise to the power seven into three into ten to the power eight. ये मिल गया आपको ओमेगा की value divided by two pi divided by two pi, ये मिल गया आपको फ्रीक्वेंसी। सॉल्व कर लीजिए इसे, टू पाई से पाई चला जाता है और यहां से आपको मिलेगा three by four, three by four into ten to the power सात सात चौदह पंद्रह, three by four into ten to the power fifteen is the value of frequency. अब फ्रीक्वेंसी पता चल चुकी है तो आप लगा सकते हैं फॉर्मूला, इक्वेशन लगा सकते हैं आइंस्टाइन की। तो यहां से आपको ई, आ, अच्छा हमें वोल्टेज में निकालना है तो E into stopping potential is equal to H into F. H की वैल्यू है six point six into ten to the power minus thirty four into F की जो वैल्यू है वो three by four into ten to the power fifteen है, minus of one point nine electron volt को बनाना है वोल्ट में, so one point six into ten to the power minus nineteen से मल्टीप्लाई कर दीजिए। ये भी है one point six into ten to the power minus nineteen. तो यहां से आप वी एस की वैल्यू जो है कैलकुलेट कर सकते हैं, बड़े आराम से कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है।
अब आगे चलते हैं। एक चीज और मैं आपको बताना चाहूंगा, बिकॉज आप जो एग्जाम देंगे वो ऑब्जेक्टिव टाइप का होगा, आपको चॉइसेस दी जाएंगी मैक्सिमम क्वेश्चंस में, तो आप थोड़ी बहुत हेरा फेरी कर सकते हैं। थोड़ी बहुत हेरा फेरी का मतलब है यदि आपके पास डिनोमिनेटर न्यूमरेटर दिए हुए हैं, मान लीजिए कुछ इस तरीके सिचुएशन है कि 227, 227 डिवाइडेड बाय मान लीजिए आपको आ, दिया हुआ है लेट्स से 453 दिया हुआ है, 453 आपको यहाँ पे दिया हुआ है, 457 ले लीजिए, मान लीजिए 457 ले लीजिए, 450, 453 ले लीजिए, ठीक है। तो आपको पता है कि डायरेक्ट जो है आप इनको डिवाइड नहीं कर सकते हैं, काफी मुश्किल आने वाली है, डेसिमल में आपको आंसर मिल रहा होगा। तो आप जो है इस न्यूमरेटर में से जो है दो कम कर दीजिए, न्यूमरेटर में से दो कम कर दिया तो होगा क्या कि ओवरऑल क्वांटिटी जो है छोटी हो जाने वाली है। तो क्वांटिटी को बढ़ाने के लिए आप डिनोमिनेटर को घटा सकते हैं, तो डिनोमिनेटर को लिख दीजिए कितना, 450 के बराबर। तो अब आराम से ये कैंसिल आउट हो जाएगा। पंद्रह से चला गया पंद्रह बार, पंद्रह से चला गया तीन बार, तो आपको वन बाई टू के आसपास आंसर मिल जाता है। तो ये तो एक सिंपल एग्जाम्पल हुआ जो मेरे दिमाग में आया वो मैंने बता दिया, मतलब मैं ऐसे ही हेरा फेरी की बात कर रहा हूँ कि थोड़ा बहुत जो है ऊपर नीचे आप कर सकते हैं। पाई को जो है थ्री के बराबर लिख सकते हैं, तो इसके आ, हमने पाई को थ्री लिखा है तो इसके चक्कर में न्यूमरेटर डिनोमिनेटर की जो वैल्यू है उसको कम ज़्यादा कर सकते हैं और ओवरऑल आपका आंसर जो है वो आपको मिल जाएगा, क्योंकि हमें ऑप्शंस दिए हुए हैं। ऑप्शंस साफ साफ समझ में आ रहा है कि यार साफ साफ पता चल जाएगा आंसर कि इसके आसपास आने वाला है, तो हम समझ सकते हैं कि भाई आंसर ये पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि आंसर हमें बेसिकली जो है ऑर्डर चाहिए होता है कि आंसर हज़ार में आ रहा है या टेन थाउजेंड के मल्टीपल में आ रहा है या फाइव थाउजेंड के मल्टीपल में आ रहा है, ten to the power minus nine के ऑर्डर में आ रहा है, तो वो सब चीज़ें आप देख सकते हैं अकॉर्डिंगली।